हेलो गाइस, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Niidhi kitchen Lifestyle चैनल पे। तो गाइस, आज जो मैं आपके साथ हेयर डाई की रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ ना, जो कि आपके बालों को, सफ़ेद बालों को काला ज़रूर बनाएगा और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि इससे कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। बहुत ही इजी प्रोसेस है, मात्र वन स्टेप हमें करना है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। ये देखिए, बिल्कुल ब्लैक इसी तरह आपके बालों पे भी आएगा और आप इसे इंस्टेंट भी अप्लाई कर सकते हैं और अपने सफ़ेद बालों को काला बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा कलर आता है, बहुत इजी प्रोसेस है, खर्च बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसके लिए सबसे ज़रूरी है आयरन वेसल। मैं यहाँ आयरन की कढ़ाई ले रही हूँ और यहाँ पे मैं एक कप यहाँ पे आंवला जूस ऐड की हूँ। तो मैं पतंजलि का आंवला जूस ऐड की हूँ। आप चाहे तो फ्रेश अभी बहुत सारे आंवला आ रहा है तो आप उसे भी ग्राइंड करके यहाँ पे जूस ऐड कर सकते हैं। तो गाइस, मैं इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे, धीमी आंच पे छोड़ दूँगी और हमें कुछ इंग्रेडिएंट नहीं ऐड करना है। बस ये धीमी आंच पे पकते रहेगा और इस तरह से ये बिल्कुल इसका जो कंसिस्टेंसी है ना, बिल्कुल ड्राई सा होने लगेगा। तब तक थिक सा होने लगेगा, तब तक हमें इसे पकाना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से हो गया है। अब मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी। इसके बाद जब रूम टेम्परेचर पे आएगा फिर मैं आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है। गाइस, ये बिल्कुल भी आपके बालों को नुकसान नहीं पहुँचाने वाला है और आपके बालों को ये जड़ से काला बना देगा। अगर आप कहीं जा रहे हैं तो आप इसे डिब्बे पे भी लेके जा सकते हैं और इसे अप्लाई कर सकते हैं। आप इंस्टेंट लगा के आप पार्टी में भी जा सकते हैं। तो इस तरह से ये हो गया है रूम टेम्परेचर पे आने के बाद बिल्कुल ड्राई सा। अब यहाँ पे हम ऐड कर देंगे एक चम्मच एलोवेरा जेल। वो इसलिए हम ऐड कर रहे हैं क्योंकि आंवला से हमारे बाल बिल्कुल ड्राई से हो जाते हैं, रूखे हो जाते हैं। तो इसके कारण अगर आप आंवला के साथ इसको एलोवेरा को मिक्स करके अगर आप लगाते हैं तो बाल बिल्कुल भी स्मूथ रहेगा। तो इस तरह से आप मिक्स कर दें और ये बिल्कुल जेल फॉर्म में हो गया है और ये बिल्कुल पक्का कलर आपके बालों पे देता है। तो आप जहाँ भी सफ़ेद बाल है वहाँ पे आप लगा लें और इसे धोने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप धोएंगे भी तो भी ये नहीं जाने वाला है। तो गाइस, ये देखिए, ये बिल्कुल रेडी हो गया। इसे मैं डिब्बे में निकाल ली हूँ और इसे मैं स्टोर करके लंबे समय तक रख सकती हूँ, कोई भी इसमें हार्म नहीं है। और कहीं भी आप जा रहे हैं तो आप या तो टूथ ब्रश से लगा लें, या तो आप मस्करा ब्रश से लगा लें, या तो आप डाई वाली जो ब्रश आती है उससे भी अप्लाई कर सकते हैं।
अपने सफ़ेद बालों को काला बना सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं, बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आती रहेगी। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दे, इससे बस और बस मुझे मोटिवेशन मिलता है। Thank you, have a nice day.